Hello everyone, welcome back to NG fun learning. आज मैं लेकर आई हूँ name of the months of a year. तो छोटे बच्चों के लिए महीनों के नाम को सीक्वेंस में याद करना और फिर उनकी स्पेलिंग लर्न करना एक बहुत बड़ा टास्क होता है। तो आज की वीडियो में हम इसका सॉल्यूशन देखेंगे। हम देखेंगे छोटे बच्चों को कैसे इसके नाम और स्पेलिंग लर्न कराया जाए। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिए, पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें और अगर चैनल पर पहली बार आए तो SUBSCRIBE जरूर करें ताकि बच्चों से रिलेटेड ऐसे वीडियोज़ आपको मिलती रहें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। देखते हैं पहला टास्क कि बच्चों को इनके नाम सीक्वेंस में कैसे लर्न कराया जाए। तो इसके लिए सबसे इजी तरीका है कि हम इन्हें फोर फोर के थ्री पार्ट्स में डिवाइड करके एक राइम की तरह उन्हें सिखाएंगे। जैसे January February March April, January February March April, May June July August, May June July August, September October November and December, September October November and December. इस तरह से बार बार बच्चे को जब बुलवाएंगे, हम उसे बोलने को बोलेंगे, बार बार बच्चे के साथ हम बोलेंगे तो बच्चा बोलना सीख लेगा सीक्वेंस में। और उसे पता है चार के बाद थोड़ा सा ब्रेक लेना है, देन बोलना है। तो चार चार बोलते बोलते वो बारहों महीने के नाम बोलना सीख जाता है। फिर बारी आती है उन्हें उसकी स्पेलिंग लर्न करवाना। मीनवाइल हमें उन्हें ये भी बताना है कि January is the first month and December is the last month and after December again January comes and सारा सीरीज फिर घूमता है इस तरह से सर्कल वाइज। और फिर ये भी बताना है सेंटेंस में जो महीना चल रहा हो उसे सेंटेंस में बोलना सिखाना है कि June month is going on या March month is going on. इस तरह से सेंटेंस में छोटे छोटे सेंटेंस बोलना भी बच्चे को आना चाहिए। ये कुछ बेसिक चीज़ें हैं जो बच्चे को नर्सरी और प्रेप में सिखाई जाती है। देन क्लास वन में आती है इनकी स्पेलिंग लर्न करने की बारी। तब बच्चे को ये बड़ी बड़ी स्पेलिंग कैसे लर्न कराई जाए, ये एक टास्क होता है। तो इसके लिए हमें बच्चे को ये ब्रेक करके सिखाना है। जैसे जनवरी, इतनी बड़ी स्पेलिंग को हमने ब्रेक किया, जनवरी, फेब्रुअरी, फेब्रुअरी, इसको तीन में आप अपनी सुविधा अनुसार दो या तीन भाग में इसे डिवाइड कर सकते हो। जैसे फेब्रुअरी, जनवरी, मैंने अपने बच्चे को ऐसे इसी तरह से जनवरी को दो भाग में और फरवरी को तीन भाग में डिवाइड करके सिखाया था। February, A R Y, A R Y common है। फिर आते हैं March, M A R C H, March, यहाँ से ब्रेक कर सकते हो, M A R C H, March. ये छोटी स्पेलिंग है और एक साउंड में आ रहा है, M A R C H, March, इस तरह से भी कर सकते हो। फिर April, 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 A P R I L, A P R I L, April, इस तरह से। May, M A Y, May, May बहुत छोटा है, ऐसे याद कर लिया, ती थ्री लेटर वर्ड्स हैं। जून, जून को फिर J U N E J U N E June, July J U L Y July, J U L Y July. इस तरह से धीरे धीरे बच्चे के साथ आगे बढ़ना है। फिर आते हैं अगस्त। अगस्त में A U G U S T, A U G U S T, इस तरह से थ्री थ्री लेटर में ब्रेक करके बच्चे को सिखाना है August. Then September, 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 इस तरह से। अक्टूबर, ओ सी टी ओ या ओ सी टी ओ, यहाँ से भी ब्रेक कर सकते हो, नहीं तो फिर O C T O B E R October. फिर नवंबर, नवंबर, इसे भी थ्री पार्ट में बांट कर दिया। November, N O no V E M Vember, November, इस तरह से। December, D E C E M B E R December, December, इस तरह से बच्चा याद कर लेता है ब्रेक करते हुए। हाँ, लेकिन हमें बच्चे के साथ पेशेंसली धीरे धीरे उसे सिखानी है। जैसे एक या दो स्पेलिंग एक दिन लर्न कर लिया, फिर दूसरा और तीसरा महीना अगले दिन याद किया, फिर चारों महीने का नाम एक बार लिख रहा है। ये कुछ बेसिक टिप्स हैं जो बच्चे के साथ हमें फॉलो करनी पड़ती है हर एक चीज़ को सिखाते समय, चाहे वो नंबर नेम्स हो, वो डेज नेम हो या फिर Months नेम हो। कुछ भी स्पेलिंग लर्न कराते समय धीरे धीरे ही आगे बढ़ना है और फिर पीछे की चीज़ भी पूछते रहना है, ये बहुत ही ज़रूरी है। तो इस तरह से आप देख रही हैं कि बच्चे को जब ब्रेक करके करवाते हैं तो वो कर लेता है और फिर बच्चे से पूछते भी रहिए बीच बीच में आप। जैसे बच्चा आगे बढ़ रहा है तो पीछे की स्पेलिंग या तो लिखवाइए या उससे पूछते रहिए ताकि वो भूले नहीं, और फिर इस तरह से ब्रेक करके उसे याद करवाते जाइए। फिर इसके बाद उसको उसकी प्रैक्टिस करवाइए कि अब लिख के दिखाओ, बोल कर सुनाओ बार बार। तो इस तरह से बच्चा इसकी स्पेलिंग भी लर्न कर लेता है और सीक्वेंस में तो पहले से लर्न कर चुका है। तो that's all about months name friends. I hope ये वीडियो आपको यूजफुल लगी होगी। यूजफुल लगे तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.